आयो को लाज पिंटिंग सिखाते हैं, ईसके निए हमने पेपर लिया उसको टेप चे लगा लिया है फिर मैं ऊपर के तरफ पोस्टर कर वाइट पोस्टर कलर डाल रही हूँ बीच में थोड़ा सा स्काई ब्लू कलर फिर यलो कलर डालोंगे फिर उसके नीचे red color लिया है black इस ता से आप color गरा ला लेंगे फिर उसके उपर plastic sheet से उपर से pressure देँगे ताकि color मिक्स हो जाए आपस में मिक्स होने के बाद आप इस plastic sheet को हटा दिंगे तो हटा के हमारा background को texture है वो clean दिखने लगे गा और उसको फिक कलर को आप सूखने दिजीगा, सूखने के रद हमारा background इस्ता से त्यार हो जाएगा, फिर मैंने क्या लिया है, कि मैंने ज्ञाडों की कुछ सीख लिया है, जिसको मैंने आदी red और आदी नीचे से black color से color कर लिया है, poster color, आप कुछ भी चीज ले सकते हैं, जो आ आप इस ता से कुछ फूलों को काट के रखा हुआ है, आप इस ता से कुछ फूलों को कटिंग कर सकते हैं, मैं आपको फूल कटिंग करना सिखाती हूँ, इसके लिए पेपर को आपको square shape में लेना है, उसको turn करना है, फिर opposite side में turn करके, उसको फिर नीचे से point के तरफ एक ट तरह लगें, और फिर उपर का portion की फूल की लिए काट करने के बाद आपका flower जो फूलेंगे तो एक अच्छे से full की तरह लगेगा, इस ता से आप काफी फूल कटिंग कर सकते हैं, जब मैंने यहां पर यल्लों और वायट को लखे करें हैं, आपको इसे भी कर लिजेगा, फ मैंने इन फूलों को चाड़ियों के पीच पीच में लगाया है, वायट कलर के, यल्लो कलर के, जब सारी flower आप इस ता से सहट हो जाएंगे, तो आप कुछ लिए भारे रंग की पत्तियों को भी नीचे लगाईएगा, जो टंडी के तोनों तरह होंगे, कहीं light, कहीं dark कलर के, जो बिल्कुल रियल पत्तियों के तरह लएंगी, देखी, ऐसे पत्ति अलग चुकी है, फिर मैंने बीच पीच में थर्मकॉल की गोलियों से फूलों के पीच का पराग बनाया है, अगर आपके थर्मकॉल की गोली नहों तो आप बटन, या जो भी आपके घर में चीजों मो जाएगा, जो बहुती सुन्दा लुक देगा आपके पेंटिंग को, इसके बाद फिर मैं थोड़ी सी डिटेल और निकाल दूंगी, इसके निए मैंने क्या करा है, कि हम पोस्टर कलर लेंगे, और अपना पोस्टर कलर को हम बीच पीच में लेंगे, ग्रीन कलर का पूस्ट को मिक्स करने के बाद मैं थोड़ी सी डिटेल निकालोंगी, ताकि हमारी पत्तियां थोड़ी कलियर टच में लगे, और ऐसा लगे से हमारी जो डैफ्त वाली पत्तियां है, वो देख जाए है, ताकि हमारी फूल कुछ उबरे हुए, कुछ नीचे की तरफ इस तासे लुक कुछ उसमें लायर कला की ग्रीन कला से छोचोटी जाणियों का लुक भी दे देंगे पेंटिंग में नीचे की तरफ फिर थोड़ी सी डालियों की डिटेल भी निकाल देंगे कलर से, ताकि गहराई की डालियां भी हमारी दिखने लगे, फिर हम कलर को थोड़ा सा जो हमारे उपर की तरफ जाणियों में लुक दिया है, उन पर थोड़ा सम शेडिंग भी दे देंगे, ताकि वो हमारा ओरिजनल लुक लगे पूरी तरीके से, देखे मैं डिटेल निकाल दी है, बीट पीच में से, कुलास पेंटिंग आप बड़े अच्छे तरीक से, जो भी घर में व्टे पावता से करने बाद अच्छा सा लगता है, इंटर्स्टिट लगता है, मैंने बीट बीट में ये वाइट क्लर के पोल्च Hessen छोचोचोचे फूल अलगा दीचैनल यह फूरिन सी डेटेल और निखाल देंगे ताकि हमारी बार्ट यह उर्थी हुए नजर आए सकाइमे थोड़े सी क्लिएर कर लेंगे इसके बाद थोड़ा सा मैस में गोल्डौन कलर ओर नूंगी उसकी टचिंग देखे उसके तुर सी डेटेल मैं के लिक लिए और कर देती हुए ताकि इसके बहुत अच्छी लगे और बुलकुल इसको चुपका देंगे, चुपकाने के बाद इसके अपोजर साइड माम इसको ब्लैक कोस्टर कलर कर लेंगे, मैंने इस तरीके से फूर इस्ट्रिप और्क तयार करके रखिये फ्रेम के लिए, जो इसके मैं चारो तरफ लगा देती हूं, जिसा से मैंने लगा दिया है, देखने में बहुत अच्छी लग रही है, और आशा करेंगे, आपको भी बहुत अच्छी लगेगी, पुलास पेंटिंग